Bangladesh के खिलाफ कोलकाता के ऐतिहासिक ईडन गार्डन पर भारत 22 से 26 नवंबर को अपना पहला डे-नाईट टेस्ट मैच खेलने जा रहा है। क्या भारत इसमें सफल हो पाएगी? रात में ओस में गेंद ज्यादा मूव करेगी। निश्चित रूप से ये भारत के लिए मुश्किल होने वाला है, लेकिन इस समय विराट को छोड़कर कई खिलाड़ी ऐसे हैं जिन्हें गुलाबी गेंद से खेलने का अनुभव है। एक बार धोनी ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ डे-नाईट टेस्ट मैच खेलने से मना कर दिया था, क्या वो डर गए थे, इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते, लेकिन इस डे-नाईट टेस्ट मैच को लेकर फैन भी काफी उत्साहित है। भारत इससे पहले अभी तक रेड बॉल cricket ही खेलता आया है और अचानक इस तरह पिंक बॉल से रात में खेलने में उन्हें दिक्कत आना पक्का है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि Bangladesh के खिलाफ जिस भारतीय टीम का ऐलान हुआ है उसमें से सात खिलाड़ी पहले ही पिंक बॉल cricket से मैच खेल चुके हैं। क्या गांगुली ने ये फैसला जल्दबाजी में तो नहीं लिया है? भारत में 2016, 2017 में दिलीप ट्रॉफी में गुलाबी गेंद से मयंक अग्रवाल, चेतेश्वर पुजारा, Rohit Sharma, रविंद्र जडेजा जैसे कई खिलाड़ी खेल चुके हैं। वहीं 2017, 2018 में Risbh Pant, हनुमा विहारी और ईशांत शर्मा भी गुलाबी गेंद से खेल चुके हैं और निश्चित ही भारत को इसका फायदा मिलेगा। दोनों ही टीमें वैसे पहली बार डे-नाईट टेस्ट मैच खेल रही है।